हाय फ्रेंड, चिकन पोटा कलेजी बन रहा है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। यह कलेजी है, चिकन पोटा कलेजी, बहुत ही टेस्टी लगता है। चलिए बनाते हैं। बनाने के लिए देखिए मैंने चिकन का या कलेजी लिया है, आप देख सकते हैं। और यह चिकन का पथरी, इसे पोटा भी बोलते हैं और पथरी। चिकन और कलेजी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। चलिए मसाला देखते हैं। या छः से सात मैंने प्याज काटा है, या लहसुन है पूरा एक, या अदरक है बारीक कटी हुई, आप देख सकते हैं, या धनिया है और एक टमाटर, या खड़ा गरम मसाला है, या तेज पत्ता है चार, और थोड़ी सी काली मिर्च है, या दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची है, और छः से सात मैंने लौंग लिया है, या सात लौंग है, या एक जायफल है, आधा ही डालिएगा, आपके पास हो तो डालिए वरना कोई बात नहीं। या दालचीनी है एक, एक जावित्री है, या फूल है, गरम मसाले में आता है, या सब सामान लगेगा। देखिए मैंने कलेजी, पोटा और थोड़ा सा चिकन भी लिया है। इसमें आधा चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ, थोड़ी सी हल्दी यानी आधा चम्मच, और थोड़ा सा गरम मसाला। यह घर का गरम मसाला है, आप कोई भी डाल सकते हैं। इसमें दही मैंने डाला है दो चम्मच, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे कायदे से मिला देना है। मिला के इसे दस मिनट के लिए छोड़ देना है। दस मिनट हो चुके हैं। चलिए अब इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई गर्म हो चुकी है। इसमें दो बड़े चम्मच मैंने ऑयल डाला है। आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं। तेल एकदम गर्म होना चाहिए। ऑयल एकदम गर्म हो चुका है, एकदम गर्म होना चाहिए ऑयल। अब इसमें एक एक करके डालेंगे कलेजी, पोटा और चिकन। इसे फ्राई करेंगे। सब मैंने डाल दिया है। अब यह चिकन की लेग पीस भी मैंने डाल दी है, यह भी फ्राई कर लेते हैं। अब एक तरफ हो गया है पाँच मिनट, अब दूसरी तरफ पलट देते हैं ताकि अलट पलट के दोनों तरफ यह हो जाए। फ्राई हो जाने पे आप इस तरह से भी इसे खा सकते हैं, हल्का नमक लगा के, और या मसाला भी बना के खा सकते हैं। आपको जैसा अच्छा लगे आप वैसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। फ्राई चिकन भी बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए दोनों तरफ यह फ्राई हो चुका है। अब इसे तेल गार के निकाल लेना है, यानी साइड से करके तेल निकाल लेना है। इसमें का सारा निकाल लेंगे। अब इसका मसाला बनाएंगे। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें। Subscribe के नीचे घंटी है यानी बेल आइकन, उसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको नया नया वीडियो देखने को मिले। दालचीनी डाल देते हैं, देख सकते हैं आप। तेज़पत्ता भी मैंने डाल दिया। अब इसमें दो हरी मिर्च मैंने काट के डाल दी, काट के ही डालिएगा। या जावित्री है वह भी डाल देते हैं।
या लहसुन मैंने डाल दिया, थोड़ी सी अदरक जो काटी हुई है वह भी डाल देते हैं और प्याज भी। मैंने बहुत ही आसान तरीका आपको बताया है, सब डाल देना है। अब इसे मिक्स कर लेते हैं, यानी चला देते हैं कायदे से। इसे चला लेना है। अब कुछ खड़ा गरम मसाला है, आप देख सकते हैं, या काली मिर्च है, या सब कूट के डालेंगे। टमाटर भी डाल लेते हैं ताकि टमाटर पक जाए। अब पिसा मसाला डालेंगे। मैंने आधा चम्मच हल्दी डाली है। अब इसमें लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से मिर्चा कर सकते हैं। या काली मिर्च पाउडर है आधा चम्मच, काली मिर्च ना हो तो आप कूट के भी डाल सकते हैं। या एक चम्मच मैंने नमक डाला है, स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं। धनिया पाउडर एक चम्मच या जीरा पाउडर आधा चम्मच। अब रंगत के लिए थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च डाली है, सिर्फ कलर आएगा, तीखा नहीं होगा ये। अब इसे मिला देते हैं। मैंने बहुत आसान रेसिपी बताई है, कोई भी बना सकता है आसानी से। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। जब प्याज गल जाए, आप देख सकते हैं प्याज गल चुका है। अब इसमें फ्राई कलेजी और पुट्टा डाल देंगे। आप chicken भी डाल सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से यह बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। बच्चे से बड़े तक सभी को पसंद आता है। chicken सभी को अच्छा लगता है और इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही अच्छा बनेगा। अब यह खड़ा मसाला है, उसे मैं कूट के डाल रही हूँ, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब इसे ढक देते हैं दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर। लो फ्लेम पर ही पकाना है। दस मिनट हो चुके हैं, चलिए देखते हैं हुआ है या नहीं। देखिए यह पानी छोड़ दिया है, आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल नहीं डालना है, यह अपने आप ही पक जाएगा। लो फ्लेम पर ही पकाना है इसे। अब इसे पंद्रह मिनट के लिए फिर ढक के पकाएंगे लो फ्लेम पर, ताकि यह हो जाए। कलेजी जल्दी हो जाती है, लेकिन जो पोटा है वह देर से पकता है, यानी पथरी। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, चलिए देखते हैं। मैंने बीच में एक बार चलाया भी था, आप देख सकते हैं कलर कितना सुंदर आया है। यह तेल भी छोड़ चुका है, मसाला भी एकदम पक चुका है और chicken भी आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी लग रहा है देखने में ही। अब इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे, इससे स्वाद और बढ़ जाएगा। एकदम लास्ट में ही डालना है गरम मसाला। थोड़ी सी हरी धनिया डाल देते हैं। दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर फिर पकाना है। गैस की फ्लेम लो ही रखनी है और इसे ढक देना है। दस मिनट के बाद आपको गैस बंद कर देनी है ताकि सारी खुशबू इसी में रहे। लीजिए आपका chicken तैयार है, पोटा कलेजी chicken बहुत ही टेस्टी बना है और बहुत ही लाजवाब। आप ज़रूर बनाएं एक बार और ज़रूर खाएं। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें।